करें कि कलकी मूवी के बारे में काफी तरही अमेजिंग अग्डेट आती हुए नदर आ रही है जो मैं आप से लोगों को वीडियो में आगे बताऊंगा उससे पहले आप लोगों नहीं तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया जली सब्सक्राइब करें बैल आइकन को द कलकी के कुछ सीन रिक्रियेट करें जा रहे हैं उसके लिए यहां में परवास को वापिस बुलाया जा रहा है या दोसो फिलम की शूटिंग हैंड होने के बाद कोई पर एक्टर शूटिंग पर नहीं जाता बर ते इस बार तो कुछ अज़बी देखा गया है कलकी की हैं जो रिक्रियेट करने पड़े हैं उसके लिए पर बास से दो तिन बार तो शूटिंग में जाते हुए नदर आये हैं दोसो इस बार तो नाग अशुन सबसे आगे ले जाने वाले हैं अपनी मूवी को उसके लिए वो कुछ भी कर सकते हैं जैसे पर बास को दोसरी बार पर बुलाया जा रहा है और बास को कुछी दिन और शूटिंग पर जाना पड़ेगा बास चाहते कि यह जो मूवी है वह काफी तदा ही ब्रिलेंट गमाती हुए नदर आए बट इस मूवी की जो मेकर से वो लेट कर रहा है उसको देखके मुझे एक बार फिर से लगता है क क्लकी की प्रमोशिंट करने वाला कि की जो बीटर करने की जो काफी दा ही खतरनाका थिसको का प्लकी कर सकती है यहन कि वा फो काफी जादा ही पेंडिंग में पड़े हुए है जैसे इन्मेटे बिल्ड लूट और यहाँन की बास आप दिजिए ब्लमेंग है का लेदे ट्रेलर तो ज़रूरी ही आएगा वाकि ये सब चीजे जब आएगी तो धमा की ओपा धमा के होते हुए नजर आएंगे काफी रही उनक्सवेड़ यहां में चीजे करते हुए नजर आएगी यह मुवी दोस्तों आपको कहले लगते हैं यह मुवी कितना कमाएगी या यह मूवी कहां तक जाती हुए नजर आएगी या फिर इस मूवी की हाइप क्या बनेगी इस मूवी के मटीरियल आने के बाद यह मुझे आप कमेट शेक्षिक्षिन नदर जोरी बताएगा और यहां में पिछ हमाज यह को सब्सक्राइब कर ले बेल आइकन को तब बाना ना अब लेगा टाकिया माज रवेड़ा आप लोगों तक सबसे पहले पहुँच जाए दोस्तों मिलते हैं आप से न्यू वीडियो के ना न्यू ट्रपिक हुआ कि एप सब्सक्राइब में ठेक्यू वाचिंग हरे किष्णा रादे रादे